मुस्कान बनी दुलहनिया कैसे एक दुलहन पाती है चमक? क्या है दुलहन मुस्कान की खुबसूरती का राज? परपल ड्रेस में कैसे चचती है दुलहन बनकर मुस्कान? हातों की चूडियों की खनक, बड़ी बड़ी लॉंक का लशकारा, चहरे का मेकप, होटो का मेकप और आइस का मेकप, कैसे होता है मॉर्णिंग में हैपी डान्स? और कैसे रखती है मुस्कान अपनी तवचा का ख्याल? और येशा रुगानी यानी मुस्कान अपने ब्यूटी सीक्रिट्स बता रही है इस ब्यूटी भरे डे आउट में, जहां वो बनेंगी दुलहन. So, let's start! Hello, सारी सास बहुआ बेटियों को हाई, नमस्ते, वेलकम, कैसे हो आप सब? और आज आप आपके सामने दुलहन बनी मुस्कान को देख रहे हो. तो अगर आप ये जानना जाते हो कि ये कैसे होता है, ये पूरा मतलब इतनी सारी जूरी, इतना अचा मेकप और पूरा हेट्टूटो दुलहन कैसे बना जाता है, मुस्कान कैसे बनी है दुलहन, तो देखिए. सिलल मुस्कान की मुस्कान यानी येशा बनने जाने हैं दुलहन लेकिन दुलहन का लुक पाना इतना असान नहीं उसमें लगता है लंबा चुड़ा मेकप, धेर थारे रंग बिरंगे कॉस्ट्यूम, ये चूड़ियां, ये गहने उसके बाद मुस्कान बनती है दुलहन या, तो कैसा होता है दुलहन बनने का ये सफर, भै इसके लिए आज हमें येशा रुगानी के साथ पूरा दिन बिताना पड़ेगा जानेगे उनकी स्किन की खुबसूर्टी का राज, जानेगे की कैसे सुबह सुबह वो करती है, हैपी डांस उसके बाद होता है उनका make-up शुरू, कैसा है उनके दुल्हन बाला कॉस्ट्यूम, कैसी है उनकी चुलरी, कैसा make-up लगता है, कैसा eyeshadow, कैसी lipstick और कैसा base लगाते हैं और उसके बाद हो बन जाती है, चुमक्ती हुई नारंगी दुल्हनिया, जो बनने जारी है रॉनक की दुल्हनिया, तो दुल्हन के साथ पुला दिर बिताने लिए हम तयार हैं उसलिए सुबा सुबा हम पहुंची सीनल मुस्कान के सेट पर, जहां मैं मैंने येशा रुगान सजावा है और सुबह आते ही, सबसे पहले वो अपना ब्लूटूथ स्पीकर ओन करती हैं और करती हैं एक मॉर्निंग वाला हैपी डान्स जोश में आजाते हैं, काम वाले मूड में, विकुज विंटर मॉर्निंग्स आ वेरी लेजी मॉर्निंग्स तो लेजी मॉर्निंग्स को फ्रेश मॉर्निंग बनाने के लिए मॉर्निंग हैपी डान्स कर देता है एशा को फ्रेश और वो तयार है सजने सवाने के लिए लेकर उससे पहले जरा उनकी ठीम और उनके मेकप रूम को देख लिया जा कान का चुट असा अशियाना विकाज मैं अपना दिन जादा तर यही स्पेंड करती हूं अपने घर से जादा तो यही मेरा घर है और आप सबसे पहले मिलिए इन से ही इस माइ लेफ्ट राइट बोग्दा हैंज भागेश जी और पवन दाया मेरा मेकप करेंगे तो हम वो तो ready है already मेरे आने से पहले ही वो Ready है सब कुछ निकाल के, सब कुछ पहला के तो आने के बाद थोड़ा सा प्रेपड प्राइम करते हैं और थोड़ा से गाने चलाते है हुम पहले तो क्योंकि मूद अच्छा हो जाता है 5-minutes are very precious तो वो 5-minutes भी मैं ऐसे ऐसे लेट जाते हूं क्योंकि वो पावर नैप नहीं होता तो this is like my power 5-minutes lie down तो सुबह-सुबह मॉर्णिंग अफ्टर वोगाउट I do this I rest for 5-minutes and ये महौल बनने के बाद हमस्कात करते हैं मुस्कान बनना So Yesha to Muskaan कैसे बनने है देखिये इसके बाद बारीती सुभा की चाय पीने की और Yesha तयार है दुलन बनने के लिए मेरा जो रूटीन है वो ये है कि मैं मुस्कान देख लेती हूं अपने कप में और अपने आपको इस्पार करते हूं मुस्कराने के लिए तो ये गरम पानी है अब गरम पानी अंदर का जो content है वो मुस्कराइट नहीं लाएगा पर बहार की जो coating है वो तो definitely लाएगा तो that's why a smiley cup which has hot water and then my green tea और फिर हम करते है change तो ये है खूपसूरत सा लेंगा I love the color it just shouts royalty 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 तो मुस्कान ने मुस्कान का लेंगा पहन लिया है अब येशा को make-up करना है मुस्कान बनने के लिए तो step number two make-up तो मैं अपने सिनहासन पर बैटने वाली हूं चलिए ये शा के make-up का पहरा step होता है चेहरे के cleansing करना और उसके बार लगाना moisturizer तागे make-up सेट रहे ये मेरा hydrating gel है this is a gel based moisturizer क्योंकि मेरी skin है वो combination skin है तो मैं जादा cream based use नहीं कर सकती उससे oily skin हो जाती है तो this is my morning breakfast for the skin cleansing and moisturizing के बाद अब बारी है चेहरे की toning की जो ये शा करती है इस खास massager के साथ हम अपनी skin को रोज बहुत अलग-अलग तरे से अलग-अलग तरे से अलग-अलग तरे से अलग-अलग तरे से एक्स्पोईट करते है क्या क्या पूरा दिन skin को naturally breathe कने नहीं मिलता except for the time की जब आप सो रहे हो तो अगर आप रोज मेकप लगाते हो तो this is very essential step यह तो बहुत ही important है उसके बाद में करती हूँ अपना फेशल रोलर जेड रोलर है यह Blood circulation, skin starts breathing, blood flow होता है और it also reduces your puffiness इस इस में रोते बहुत है हम तो swell up हो जाती है eyes तो this will soothen out और जो आप moisturizers लगाते हो कुछ भी product लगाते हो वो अच्छी तरह से absorb होता है skin में because of this routine तो this is my new routine मलब बहुत ओफ लेट मैंने इसको start किया है and I really like it अच्छी तोनी के बाद अब बारी है अच्छी पर फ्राइमर लगाने की जिससे आपका पेकप सेट रहता है यह open pore serum है होता है चेहरे पर concealer लगाना जिससे चेहरे के दाग दब्बे छुप जाए so we do correction जो जो चीज़े हमें कभी-कभी correct करनी पड़ती है तो हम उससे start करते है कंसीनर के बाद अब बारी है चेहरे पर foundation या बेस लगाने की और यह होता है वेक अपका सबसे important step building का foundation होता है वैसे skin का foundation होता है makeup का foundation होता है तो जिसके ऊपर हम सब कुछ बिल्ड करते है तो इस लेक बेस तो foundation स्टार्ट करेंगे हम इस लिक्विड बेस फांडेशन जिसको मैं मिक्स करती हूँ केक फांडेशन से if it's your everyday wear अगर पाटी में जाना है कहीं भी जाना है बाहर जाना है तो तो सिर्फ लिक्विड फांडेशन आप यूज कर सकते हो because that is a good light coverage सिर्फ और सिर्फ लिक्विड फांडेशन गिवस अवैरी लाइट नाच्रल कवरेज whereas camera के लिए और ये जो पूरा दिन शूट चलता रहता है उसके लिए it is essential to make it a little thick तो हम उसको केक के साथ mix करते है otherwise you can also wear your liquid foundation if you just want to step out of your house बेस के बाद बारी है चेहरे की contouring की जिसके लिए प्रश इस्तवाल किया जाता है और साथा स्पांज भी और चेहरे के features एकदब हो जाते हैं sharp it's a buff brush इस brush से इतनी soothing therapeutic feeling आती है जब वो करते मुझे लगता है कि मैं सो ही जाऊ because the bristles are very very soft तो वो इस skin को इतना अच्छे से pamper करते है so I feel sleep nose contour किया जा रहा है हम लोग naturally जो sunlight हमारे चहरे पर जो हमारे natural features enhance करती है वैसे हाँ पर हम lights लगाते हैं तो lights के हसाब से हम screen के लिए उन चीजों को हमें अलग तरह से define करना पड़ता है enhance करने के लिए so that is why हमारा जो natural होता है कभी-कभी sometimes there are things that you need to add तो वो सारी चीजे हम करते है तो this is a contour जैसे हम naturally कोई picture click करते हैं sunlight में तो हमें कहीं shadow दिखता है कभी lights दिखते हैं कहीं किसी area में तो जो perfect जो चीज होती है कि कहा shadow होनी चाहिए कहा highlight होनी चाहिए वो हम make-ups achieve करते हैं और एक this is a few shades darker जो हमारा foundation होता है contour is usually a darker shade which is used because it would give an effect of a shadow so that's why nose ke sides में wherever palette variation आप देख सकते है कि अलग-अलग skins के लिए अलग-अलग तरेके shades होते है तो हम अगर skin के लिए ये use करते है ये use करते है make-up techniques बहुत differ करते है कभी-कभी हाथ से make-up करना सबसे best होता है कभी-कभी brushes से जादा sponge and other we have beauty blenders तो वो सारी चीज़े तो जो mood के हम use कर लेते है Sponze से वेशा का make-up blend हुआ और अब बार यह चेहरे को powder करने की ताकि make-up पूरा set हो जाए setting powder है थोड़ा बहुत जो आपको moist or oiliness दिखेगी because of the creams and the foundation इसको mattify करता है यह setting powder जो पूरे make-up को जो contour किया है सब को blend कर देगा skin पर and then it would look a wholesome good finished makeup पैसे face-pake-up के साथ साथ जिनके बालों पर भी काम चला है क्योंकि तुलह जूड़ा पहनने वाली है the outfit is simple and classy jewelry is extraubidant और बालों में भी हम जूड़ा बना रहे to keep it clean and I to like to be a जूड़ा बन वाला bride if at all in my life also whenever I be a bride in real यह जूड़ा बनेगी वह भी जूड़ा ही डालेगी to because I really like jura and I really like a center part who my face compliment करता है तो हम ऐसी जूड़ा बना रहे यहां पर and daamini है तो that is going to cover the entire forehead अब आ रही है eye makeup की जहां पर सबसे पहला eye पर base लगता है अब हम start करने वाले है eye makeup तो सबसे पहले just to give a little bit of a base to the eye and a little bit of some kind of a texture हम पहले यह use करते है eye पर उसके उपर हम पूरा eye makeup build करने वाले है है तो yes step one for the eyes उसके बाद तरह तरह के eye shadow से आई सचती है वैसे यह शाको eye makeup को बहुत शॉक है फिरचा है वो से लगान के तरीके हो सब कुछ है अलग इस दुलानिया के लिए this is my sweet peach palette it is as sweet as muskaan and as peachy as you can see तो यह जो shades है सारे यह मेरे favorite है favorite मतलब I can take this palette anywhere कोई भी look हो तो मैं इसी में से build up कर सकती हूँ उसको मुझे बहुत पसंदे यह सारे shades इसमें mix है, shimmer shades भी है, matte shades and the best part is it smells like peach तो इसलिए मैं लिया था तो अब हम आज जो bridal look है उसमें हम सबसे पहले we did a very light shade on the lids अभी हम उसको socket करने वाले हम तो we are using a nice purple, जो almost black लग रहा है but it's a nice shade of purple, dark deep purple अब हम वह करने वाले है जो बहुत सारे लोगों को बहुत पसंद होता है liner जो आई मेकप को enhance करता है complete करता है but मुझे proper defined liner नहीं पसंद है तो हम smudged liner करने वाले है और वो भी stark black color नहीं उसकरती मैं तो I am using an espresso ink which is a deep brown like a dark brown अब जो की ये शा को दुलन बना है इसले आईब्रो का makeup और शेप भी ज़रूरी है अभी हम eyebrow को shape कर रहे है which is very very essential brow को proper shape देना बहुत ही ज़रूरी है उसके बात जासे के आप देख सकते eyebrow के नीचे हमने एक highlighter use किया है तो that is like a brow highlighter जिससे eyebrow को proper shape दिया है वो अच्छे से बाहर आता है and then we have a deep shadow lighter color and we have gold वैसे makeup के साथ साथ इनके बालों का जूड़ा भी बनकर तयार है जो मोग्रे के फूलो के साथ हो गया है बड़ा ही खास मुझे white और purple बहुत पसंद है और I think Diti को भी बहुत पसंद है इसले Diti ने white flas लगा दिये और हमने one side flas इसले लगाया है क्योंकि it's not too much and it's not too little it's just the perfect अब आरी है माते की श्रिंगार की और दूलन की श्रिंगार की और दूलन की श्रिंगार में सबसे खास होती है दामिनी और देखी ये शा की दामिनी कैसे उन्हे बना रही है दूलन अब आप देखना दीरे दीरे जैसे ही हम जूलरी आड करते जाएंगे तो और ज्यादा ब्राइडल फीलिंग आती जाएगी मैं और दूलन बनती जाओंगी थोड़ी थोड़ी वैसे ब्राइडल लुक पाने के लिए आपती आखो पर आइलाश करने लगाना जरूरी है ताकि आपकी आखे खुली-खुली और बड़ी-बड़ी नजर आए वे दूलन पर सबकी आखे जो रहती है ये जो शेप है इसको एक्जाक्ली अंडर यॉर आईलिड और ये जो है लुके डंर शेक्ली आइल ये जो कि आखे लिए ने आख करने डूरी पकी आखे नहीं उस्को एक्टीटेशने के जो फिर है जो यॉर। पर सिर्ड़ी ऑमने काक्ष़क पर अ nem करें तुलीन वला तो धो सुषब यॉर। 10 यॉर। 10 थिटीन चीन आईलाग् आई लाशे तो सभारगी लेकिन अगर इंपे मस्कारे का कोट ना लगे तो आख्यों के खुपसूर्ती कैसे बढ़ेगी इसे लगा जाए मस्कारा चीज है पूरे मेक अप में विच इस मस्कारा आई लव मस्कारा आई लव टू प्ले विद लाशेज तो वाट रेजिस्टेंट मस्कारा यूज करती हूँ मैं क्योंकि बहुत रोती हूँ मैं एक प्राइट के शिंगार में सबसे खास होती है यह आई लैशेज जो आखों की पलकों को घणा दिखाती है और ये शा आज ही यूज करने वाली है अब बारी है चेहरे पर ग्लो लाने की और उसमें काम आता है यह हाइलाइटर एवरीवेर तो एक प्रॉपर जो एक ब्राइड ग्लो करती है ना वो कैसे ग्लो करती है वो आपको इससे लविट हेल्प्स ये शा की ब्राइडल मेकप का अगला स्टैप है होटो पर लिप्स्टिक लगाना ये कि उससे पहले ज़रा हो होटो को मौश्राइज करना ज़रूरी है तो ये लिप्स्टिक लगाते हो तो लिप्स्टिक लगाते हो तो लिप्स्टिक लगाते हो तो लिप्स्टिक लगाना बहुत ही ज़रूरी है और ये लिप्स्टिक लगाना बहुत ही ज़रूरी है और ये लिप्स्टिक लगाना बहुत ही ज़रूरी है और ये लिप्स्टि otherwise it gives a very glossy feel अब सरा देखते है कि ये शा कॉन सी लिप्स्टिक लगाती है ये दुलन वाले लुक पाने के लिए there is Ruby Woo which is a red जो हम नहीं लगाएंगे cancel, तो ये out फिर है हमारे पास एक बहुत ही नूट्रल शेड वो भी हम नहीं लगाएंगे then there is this is impassioned ये ब्राइट पिंक है ये हम एक उप्शन रख सकते है because I like it then we have black red this also I don't want I don't want red फिर है हमारे पास hype which is a nice matte orange this also I don't want हमारी मुस्कान दुलन का make-up तो complete हो गया लेकिन आप दुलन की जूल्री देखी जाए तो भई कौन से हार पहन रही है कौन से जुमके और कैसे दुलन का brighter look होता है complete आएए देखते है महरानियों वाला हार है भई और जूल्री के सारे pieces एक दूसरे के साथ एकदम सिंक्रिनाइजड है जैसा कि मैंने पहले कहा था कि पर्ल्स जड़तर कुंदन सब कुछ एक साथ है कुंदन है ना ये देखो यह रिंग में ये छोटू से जुमका भी है तो what more do you want हार उंके तो पहने हे लेकिन अगर में इस हाथों में बड़ी चुड़िया ना हूं तो दुलंदुलं कैसे लगेगी में दिवालों हातों में चुड़िया बहुत अच्छी लगती है ना छी चीज कम है अच्छा अब ये जो है चुडियों को enhance करने वाला बड़ा सा कड़ा और उसके बाद माथे पर चुड़ी और दुलन का श्रिंगार हो जाता है पूरा माथे पर चुड़ी पहनते ही ये शाब बन गई मुस्कान जो बनने जा रही है दुलनिया वैसे इस दुलन को बड़ी ही मस्ती चड़िये देखे कभी चश्मा लगाकर कभी शर्माते हुए कभी मस्ती में कैसे डांस कर रही है भाई वही तो दिन होता है किसी भी लड़की के लिए भाई शादी का दिन ही होता है जब किसी लड़की को इतनी excitement होती है और इस excitement को बया कर रहा है मुस्कान का ये dance येशा बन गई है मुस्कान और वो मुस्कान जो मंडप में जाना वाली है तो एक दम दूलहन बन के ज़ेदी है सब की नजरे तो दूलहन पर ही ठीकी रहती है इसलिए सही श्रिंगार, सही मेकप, सही कप्ड़े, और सही झुलरी बहूँ ज़रूरी है और आज सास बहु और पीटिया में येशा रुगानी यानि मुसकान के साथ ये ब्यूटी भरा दुलहन वाला डियाउट करके हमने आपको यही टिप्स दिये हैं तो अगर आप भी दुलहन जैसा श्रिंगार चाहें तो आप वही कर सकती हैं जो आज ये शाने किया सास बहु और पीटिया के साथ